आखिर क्यों गौतम गंभीर ने राजनीति से लिया संन्यास? चलिए जानते हैं पूरी खबर। बता दें, पूर्व भारतीय ओपनर गौतम गंभीर ने राजनीति से दूर रहने का फैसला कर लिया है। क्रिकेट की वजह से गंभीर अपना राजनीतिक जिम्मेदारियों से आजाद होना चाहते हैं। गौतम गंभीर ने एक्स पर एक पोस्ट कर राजनीति से दूर होने का कारण बताया। सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट डाला जिसमें उन्होंने लिखा, मैंने माननीय पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा जी से अनुरोध किया है कि मुझे मेरी राजनीतिक कर्तव्यों से मुक्त करें ताकि मैं अपने आगामी क्रिकेट प्रतिबद्धताओं पर ध्यान केंद्रित कर सकूं। मुझे लोगों की सेवा करने का अवसर देने के लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी को हृदय से धन्यवाद देता हूं। जय हिंद। बता दें कि लोकसभा चुनाव के लिए तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं और इसी बीच पूर्व क्रिकेटर और पूर्व दिल्ली के सांसद गौतम गंभीर ने सक्रिय राजनीति से संन्यास लेने का ऐलान कर दिया है। गौतम गंभीर ईस्ट दिल्ली से लोकसभा सांसद है। इस बार ऐसी खबरें भी हैं कि भाजपा दिल्ली में इस बार लोकसभा चुनाव में नए चेहरों को मौका दे सकती है, जिसमें युवा और महिलाओं की भागीदारी अधिक होगी। ऐसा भी माना जा रहा है कि गंभीर का टिकट भी काटा जा सकता है। हालांकि इससे पहले कि भाजपा लोकसभा उम्मीदवारों की घोषणा करती, गौतम गंभीर ने राजनीति से संन्यास लेने की घोषणा कर दी। पूर्व दिल्ली के बीजेपी सांसद गौतम गंभीर 2024 लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। बीजेपी की लिस्ट जारी करने से पहले ही उन्होंने राजनीति से संन्यास लेने का ऐलान कर दिया। उन्हें 2019 लोकसभा चुनाव में पूर्वी दिल्ली की सीट पर बम्पर जीत मिली थी। बता दें कि गंभीर 2011 वनडे वर्ल्ड कप विजेता टीम का हिस्सा थे। इसके अलावा वह 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियन टीम का भी हिस्सा थे। 2004 में इंटरनेशनल क्रिकेट में एक कदम रखने वाले गौतम गंभीर रिटायर्ड क्रिकेटर्स की लीग में खेलते दिखते हैं। वहीं साथ ही इंटरनेशनल क्रिकेट में वह कमेंट्री भी करते हैं। इसी वजह से उन्हें अक्सर पार्ट टाइम एमपी कहकर ट्रोल भी किया जाता है। गंभीर ने भारत के लिए अंठावन टेस्ट, एक सौ सैंतालीस वनडे और सैंतीस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले हैं। बता दें कि उन्होंने 2010 के अंत से लेकर 2011 के अंत तक छह वनडे मैचों में भारतीय टीम की कप्तानी की, जिसमें भारत ने सभी छह मैचें जीती। गंभीर की कप्तानी में कोलकाता नाइट राइडर्स ने 2012 में अपना पहला आईपीएल खिताब जीता और 2014 में फिर से खिताब जीता। गौतम गंभीर एकमात्र भारतीय हैं और चार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटरों में से एक हैं जिन्होंने लगातार पांच टेस्ट मैचों में शतक बनाए हैं। साथ ही साथ वो एकमात्र भारतीय बल्लेबाज हैं जिन्होंने लगातार चार टेस्ट सीरीज में 300 से अधिक रन बनाए हैं। लेकिन अब गौतम गंभीर ने फिर से राजनीति छोड़ क्रिकेट की ओर कदम रखने के बारे में सोच लिया है। आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और भी खबरों के लिए चैनल को।